So hello guys, welcome back to the my channel. जैसे कि आपको पता होगा कि पिछले वीडियो में मैं Friction का चैप्टर आप लोगों का कवर करने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। तो पिछले वीडियो में मैंने आप लोग से डिस्कस किया था कि Friction के क्वेश्चन कितने टाइप के बन सकते हैं और कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। इसके ऊपर मैंने फुल डिटेल्स जानकारी आप लोगों को दे दिया था और साथ ही साथ मैंने एक क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आप लोग के साथ डिस्कस किया था जो कि आपका नॉर्मल टाइप क्वेश्चन था, ठीक है। तो I hope कि पिछला वीडियो आपने देखा होगा, अगर नहीं देखा होगा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जा करके देख लेना, तभी आपको ये सीरीज समझ में आएगा। तो आज जो हम लोग बात करने वाले हैं वो नॉर्मल टाइप क्वेश्चन के कुछ और भी क्वेश्चन करेंगे। Then उसके बाद से जैसे कि मैंने बताया था कि आपको इंक्लाइंड के बारे में बताऊंगा कि इंक्लाइंड प्लेन के क्वेश्चन कैसे करने हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन आज जो हम लोग बात करेंगे वो बेसिकली हम लोग नॉर्मल टाइप क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे। और नॉर्मल टाइप क्वेश्चन के जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं मैं मैक्सिमम क्वेश्चन आज कराने की कोशिश करूँगा। तो आज का जो लेक्चर होगा वो बिल्कुल एकदम Numerical ही होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट Numerical हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट Numerical है, पहले इसको हम लोग पढ़ने की कोशिश करते हैं, क्योंकि जब तक एक बार क्वेश्चन नहीं पढ़िएगा तब तक मज़ा नहीं आता है, ठीक है। तो एक बार क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा है यहाँ पे, बट फिर भी हम लोग को यहाँ पे सॉल्व करना है तो पढ़ के मैं बताऊँगा ही। थोड़ा सा लंबा वीडियो हो सकता है, तो I hope कि आप थोड़ा सा समझने की प्रयास करोगे और बोर नहीं फील करोगे, ऐसा मैं एज्यूम करता हूँ। तो प्लीज़ यार वीडियो को अंत तक जरूर देख लेना और अच्छा लगे तो शेयर भी कर देना। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन है वो उसके ऊपर मैं बात करता हूँ। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि a heavy box of mass twenty K G, ठीक है, एक बॉक्स है जिसका मास है आपका ट्वेंटी के जी यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे कह रहा है कि is applied is placed sorry is placed a horizontal surface, एक बीस के जी का मास है कोई भी और जो कि हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रखा हुआ है, प्लेस्ड है, ठीक है। If the coefficient of kinetic friction between the box and the horizontal surfaces is point two five, यानी कि जो बॉक्स रखा हुआ है और जो सरफेस होगा उन दोनों के बीच का कोफिशिएंट जो होगा, कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक Friction जो होगा वो है आपका जीरो पॉइंट टू फाइव दे रखा है, ठीक है। अब कह रहा है कि calculate the force of the kinetic friction, यानी कि काइनेटिक Friction आपको फाइंड करने के लिए बोल रहा है। Also calculate the acceleration produce under the force of nineteen newton sorry ninety eight newton applied horizontally, यानी कि कह रहा है कि यदि हॉरिजॉन्टली फोर्स अप्लाइड कर दिया जाए नाइन्टी एट न्यूटन का तो उस समय इसका एसिलरेशन कितना होगा, इसको भी फाइंड करके आप हमको बताइए। तो पूरा क्वेश्चन को एक बार आप वीडियो को पॉज करके अच्छा से पढ़ लेना। मैंने पढ़ लिया है, मुझे समझ में आ गया है। आपको समझना है तो एक बार आप फिर से इसको पॉज करके पढ़ लेना, अच्छा से समझ में आ जाएगा, ठीक है। नहीं भी आएगा तो मैं इसी क्वेश्चन को इस ब्लॉक डायग्राम से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए ये जो क्वेश्चन है इसको ब्लॉक डायग्राम में कन्वर्ट करिए, फिर ब्लॉक डायग्राम से आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए ब्लॉक डायग्राम जैसे आप सॉल्व करिएगा, इज इसको कैलकुलेट करिएगा तो इसका देखिए कहने का मतलब है कि बीस के जी का एक ब्लॉक है जो कि हॉरिजॉन्टल सरफेस पर रखा हुआ है। तो ये जो आपका ये लाइनिंग खींचा मैंने और ये हैचिंग किया है इस तरीक़ा से, ये आपको हॉरिजॉन्टल सरफेस को शो कर रहा है। अब बीस के जी का ब्लॉक था तो यहाँ पे बीस के जी का ये ब्लॉक रखा हुआ है और बीस के जी का ब्लॉक रखा हुआ। अब यहाँ पे एक चीज़ और आपने मार्क किया होगा, यहाँ पे दे रखा है कि काइनेटिक Friction दे रखा था आपका काइनेटिक Friction का कोफिशिएंट दे रखा था 0.25, तो इसको मैंने यहाँ पे काइनेटिक Friction है तो म्यू के लिखा है, क्योंकि पता चला कि काइनेटिक है या स्टैटिक है। मैंने आपको ऑलवेज बताया है कि काइनेटिक और स्टैटिक दो कोफिशिएंट होते हैं, तो उसको आपको ध्यान लेके चलना है कि कहाँ पे काइनेटिक यूज करना है, कहाँ पे स्टैटिक्स यूज करना है। जब स्टैटिक की बात करता तो मैं स्टैटिक करता, यानी कि जब बॉडी रेस्ट में होता तो स्टैटिक यूज करता, और जब बॉडी मोशन में होगा तो काइनेटिक यूज करूँगा, ठीक है। तो इसका मैंने यहाँ पे यूज करने वाला हूँ। अब देखिए यहाँ पे इस फ्री बॉडी डायग्राम इसका बनाते हैं, तो 20 केजी का ब्लॉक है, तो 20 केजी का ब्लॉक है, तो 20 केजी का ब्लॉक का इधर से ये क्या ग्रेविटेशनल फोर्स लगा, ठीक है। तो इसका वेट किधर लगा, नीचे की तरफ लगा, तो ये वेट कितना होता है एम जी, तो एम का वैल्यू यहाँ पे दे रखा है 20 और जी का वैल्यू आपको पता होना चाहिए 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, बट यहाँ पे एज्यूम करते हैं हम 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो यहाँ पे 10 से मैंने मल्टीप्लाई किया तो टी एट आ गया 200 न्यूटन आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज़ हो गया। अब ये नॉर्मल रिएक्शन जस्ट इसके ऊपर होता है, आपको पता होगा। और यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि under the force of nine ninety eight applied horizontally, यानी कि ये भी बताया जा रहा है कि हॉरिजॉन्टली फोर्स अप्लाइड किया जाता है, ठीक है। अभी मैं आगे आप लोग बताऊंगा कि यहाँ पे इंक्लाइंड भी फोर्स अप्लाइड किया जा सकता है, उसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग होता है, मैं अभी बताऊंगा आपको। तो यहाँ पे देखिए क्या कहा जा रहा है कि हॉरिजॉन्टली फोर्स अप्लाइड किया जा रहा है नाइन्टी नाइन्टी एट न्यूटन का, तो ये मैंने अप्लाइड कर दिया। अब आपको सबसे पहले इसको चेक करना पड़ेगा कि बॉडी रेस्ट में है या मोशन में है, रेस्ट में है या मोशन में है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि कैसे आपको चेक करना है, तो यहाँ पे भी एक बार हम लोग समझते हैं, और ये पिछला वीडियो नहीं भी देखा होगा तो यहाँ पे आपको समझाने की मैं फुल कोशिश करूँगा। तो देखिए लिमिटिंग Friction निकालने का आपको मैंने फार्मूला बताया था, म्यू इंटू का एन होता है। तो म्यू आपको कितना दे रखा है यहाँ पे जीरो पॉइंट टू फाइव दे रखा है, तो जीरो पॉइंट टू फाइव और न्यूटन ये नॉर्मल रिएक्शन कितना आ जाएगा, तो ये एम जी के इक्वल टू आता है, तो 200 हो जाएगा। इसको जब मल्टीप्लाई करूँगा तो ये 50 न्यूटन मिल जाएगा मुझे। अब देखिए 50 न्यूटन और ये अप्लाइड फोर्स है और ये स्टैटिक लिमिटिंग Friction है। तो अब देखिए कि लिमिटिंग Friction और अप्लाइड फोर्स में दोनों में बड़ा कौन है, उसके अनुसार हम लोग डिसीजन लेंगे कि बॉडी मूव में होगा या रेस्ट में होगा। तो देखिए लिमिटिंग Friction जो है वो कितना है, 50 न्यूटन ही है, और जो अप्लाइड फोर्स है वो कितना है, 98 न्यूटन है। तो ज़रा सी बात है कि बॉडी क्या होगी, मूवमेंट में आएगी। कैसे, देखिए यानी कि यहाँ पे अंठानवे न्यूटन का फोर्स हम लगा रहे हैं और इस ब्लॉक का वेट के चलते यहाँ पे खुद की कैपेसिटी है कि ये 50 न्यूटन तक का फोर्स के पहले या 50 न्यूटन तक फोर्स को ये खुद रोक सकता है, नहीं घस सकता है। जैसे कि ये बॉडी है, इसका मान लो कि 50 न्यूटन इस पर फोर्स ऑलरेडी अप्लाइड हो रहा है, मैं 50 न्यूटन लगाऊँ तो ये नहीं घसकेगा, ठीक है, या 40 भी लगाऊँ तो ये नहीं घसकेगा, लेकिन जैसे मैं 90 लगा दूँ तो ये घसकना चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये 50 न्यूटन का खुद का इसका लिमिटिंग Friction था, यानी उसका लिमिट है कि 50 न्यूटन तक वो घसकने नहीं देगा अपने आप को, और उसके जैसे ही ऊपर फोर्स लगाएंगे तो वह क्या होगा, अपने आप में मोशन डेवलप कर लेगा। तो ये देखिए 98 लगा रहा है यहाँ पे और ये 15 न्यूटन ही है यहाँ पे स्टैटिक लिमिटिंग Friction. तो ये जरा सी बात है कि ये बॉडी क्या होगा, मूवमेंट में जाएगा। पिछले वीडियो में आप देखे होंगे तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट इसके बारे में मैंने अच्छा से बताया है, तो आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे लिमिटिंग Friction जब कम होगा अप्लाइड Friction से तो यहाँ पे बॉडी क्या होगी, मूव में आ जाएगी, यानी कि यहाँ पे लिखा है मैंने मूव बॉडी, तो बॉडी क्या आ जाएगी, मोशन में आ जाएगी। तो जैसे बॉडी मोशन में आएगी तो उसमें एक्सीलरेशन भी प्रोड्यूस होगा। तो एक्सीलरेशन तो पूछा ही जा रहा था मुझसे कि एक्सीलरेशन कितना होगा, तो, तो मुझे निकालना पड़ेगा। तो देखिए कभी भी आप एक चीज़ याद रखिएगा कि F newton, F net force, यानी कि जितने भी फोर्स लग रहे हैं उन सबों का नेट फोर्स इक्वल टू का होगा एम इंटू ए का। ये एक आपका आपने पढ़ा होगा न्यूटन का सेकंड लॉ से, तो ये चीज़ आपको याद होगा, ठीक है। ये न्यूटन का सेकंड लॉ से ही मैंने यहाँ पे टेकअप किया है, तो ये I hope कि ये समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो देखिए फोर्स कौन कौन से लग रहा है, फोर्स ये एक लग रहा है ये, और इधर एक आपका फ्रिक्शनल फोर्स डेवलप होगा। देखिए ये इधर आपका अप्लाइड फोर्स है, तो इधर क्या होगा, फ्रिक्शनल फोर्स एक डेवलप होगा, ठीक है। ये फ्रिक्शनल फोर्स आपका डेवलप होगा। तो देखिए फोर्स कितने लग रहे हैं यहाँ पे, दो ही फोर्स लग रहे हैं, एक ये फोर्स लग रहा है और ये एक ये फोर्स लग रहा है फ्रिक्शनल फोर्स, ठीक है। तो फ्रिक्शनल फोर्स जो यहाँ पे लग रहा है वो कितना लगेगा, तो फ्रिक्शनल फोर्स यहाँ पे 50 न्यूटन ही लगेगा। क्यों? क्योंकि देखिए ये जो इधर खींचा जा रहा है और इधर की तरफ क्या फोर्स लग रहा था, ये फोर्स क्या होगा, लिमिटिंग फोर्स ही होगा। तो लिमिटिंग फोर्स तो मैं यहाँ पे निकाला था कि 50 न्यूटन होता है, तो यहाँ पर कितना फोर्स होगा, तो दो फोर्स है यहाँ पे, ये दोनों फोर्स, ठीक है, एक 98 और एक ये 50। तो दोनों फोर्स का नेट, यानी कि दोनों का फोर्स का नेट करने का मतलब क्या कि उसका समेशन, ठीक है, क्या उसका समेशन साइन कन्वेंशन के साथ। जब भी मैं नेट की बात करूँगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब भी मैं नेट की बात करूँगा तो समेशन लेना है आपको सभी फोर्सेस का। ये एफ नेट है मतलब कि फोर्सेस का समेशन लेना है विथ साइन कन्वेंशन। अब मैं बार बार बोल रहा हूँ with sign convention, sign convention आप ध्यान दीजिएगा। तो देखिए ये 98 न्यूटन इधर का फोर्स लगा, तो इधर को अगर मैं पॉजिटिव मानूंगा तो जस्ट इसके अपोजिट जो भी लगेगा उसको निगेटिव मानूंगा। तो इधर 98 लग रहा है तो ये 98 मैंने पॉजिटिव में लिया है, ठीक है। और इधर कितना 50 लग रहा था तो ये 50 को मैंने निगेटिव लिया है विथ साइन कन्वेंशन। और ये दोनों इक्वल टू क्या होगा, एम इंटू ए का। तो एम इंटू में देखिए दोनों का जब डिफरेंस करेगा तो 48 आ जाएगा। और ये एम का वैल्यू आपको यहाँ पे दे रखा था 20 के जी, तो 20 के जी और एक्सीलरेशन मुझे निकालना ही है तो ए, अब यहाँ से एक इक्वेशन बन गया, तो एक इक्वेशन को सॉल्व करिएगा तो ये आपका 2.4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ जाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन हो जाएगा। तो I hope कि ये चीज़ आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो ये Numerical मैंने अच्छा से समझा दिया है, ठीक है। I hope कि आप समझ गए होंगे। अब इसी तरीका का एक और Numerical करते हैं और उस Numerical इस Numerical से थोड़ा सा डिफरेंट होगा, क्योंकि इसमें देखिए ये सिंपल सी बात है कि एक बॉक्स था जो कि हॉरिजॉन्टल सरफेस पर रख दिया गया, लेकिन इससे थोड़ा सा Numerical डिफरेंट होगा। ये बेसिकली क्वेश्चन में हमारे ख्याल से पूछे तो जा सकते हैं बट उतना वैल्यूएबल नहीं है, लेकिन इसके नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन करेंगे वो ज़्यादा वैल्यूएबल रहेगा क्योंकि वो जनरल लाइफ में यूज होता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर हम लोग बात करते हैं। सो फ्रेंड्स देखिए जो हमारे पास जो नेक्स्ट का क्वेश्चन है वो क्वेश्चन कुछ इस तरीका से है, ठीक है। एक बार इसको पढ़ते हैं। द कह रहे हैं यहाँ पे एक car is moving at a 19 kilometre per hour, ठीक है। Drive slamp on a brake and skid to a stop. The coefficient of kinetic friction between the tyre and the road is 0.8. How far will be the car skid before, uh, skid before the stopping. That mean यहाँ पे क्वेश्चन जो कह रहा है वो कह रहा है कि एक कार मूव कर रहा है ये 90 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से ये, ठीक है, और ये एक स्लैम ऑन ए ब्रेक, यानी कि उस पर स्लैम किया जाता है, ब्रेक लगाया जाता है, और ये ब्रेक लगाने के बाद से स्काइड होने लगता है, यानी कि फिसलने लगता है। तो फिसलते हुए कितना दूर तक जा कर के ये स्टॉप होगा वही पूछा जा रहा है मुझसे। तो कह रहा है कि the coefficient of the kinetic friction between the tyres and the road. अभी जब भी ये स्लाइड करेगा तो मान लीजिए कि ये टायर होगा और ये आपका रोड का सरफेस होगा, तो इस पर स्लाइड करना स्टार्ट होगा जब भी ब्रेक मारेंगे तो, तो ये स्लाइड होगा तो उन दोनों के बीच में एक कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन डेवलप होगा। फिर कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो होगा वो आपका दे रखा है यहाँ पे zero point eight metre, zero point eight दे रखा है, ठीक है। अब कह रहा है कि how far will be the car skid before the stopping, यानी कि ब्रेक मारे यहाँ पे, ठीक है, तो ब्रेक मारने के बाद ये कितना स्लाइड होते चला जाएगा उस दूरी को निकाल के मुझे दिखाइए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा लगता है, ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे भी जा सकते हैं, ये अच्छा लगता है मुझे, इस टाइप के क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में आते हैं। तो ये मैं चाहूँगा कि आप इसको ज़रूर एक बार वी वी आई कर लें, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस तरीके का क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलते हैं देखने को, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इनिशियली मुझे यहाँ पे जो जो डाटा दे रखा है क्वेश्चन के अनुसार उसको मैं यहाँ पे रख दूंगा। तो पहले मुझे ये दे रखा है कि ये जो 90 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से ये ड्राइव हो रहा है, तो ये इनिशियली ड्राइव हो रहा था, यानी कि इनिशियल वेलोसिटी है ये, तो you equal to का 90 किलोमीटर पर आवर दे रखा है। अब यू को मैं चाहूँगा कि मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लिया जाए, क्यों? क्योंकि आपको पता होगा कि जब भी वो डिस्टेंस कवर करेगा तो किलोमीटर में तो कभी जा ही नहीं सकता है कि उतना ज़्यादा तो स्पीड होगा नहीं कि वो किलोमीटर में रन कर जाए ब्रेक लगाने के बाद से, वो थोड़ा बहुत मीटर में जाएगा। तो मीटर में ही मुझे एक्चुअली डिस्टेंस निकालना होगा, तो मैं चाहूँगा कि इसको मीटर में ही कन्वर्ट कर लूँ। तो मीटर में कन्वर्ट कर लिया कि नब्बे हो गया, और एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है तो एक हज़ार मीटर लिख दिया, और एक घंटा है तो घंटा को मैं सेकंड में लेकर चला जाऊँगा, तो सेकंड में लेकर जाऊँगा तो एक घंटा में साठ मिनट होते हैं, तो ये साठ मिनट हो गया, और साठ सेकंड भी होते हैं तो ये सेकंड में आ गया। इसका जब कैलकुलेशन करिएगा तो पच्चीस मीटर पर सेकंड स्क्वायर पर सेकंड निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दे रखा था यहाँ पे कि रोड जो होगा और जो ये टायर होगा उन दोनों के बीच में कोएफिशिएंट दे रखा था। तो जो यहाँ पे कार था वो क्या था, मूविंग में था, तो मूविंग में था तो मैं जब भी यहाँ पे मूविंग में जाता तो कोएफिशिएंट जो लूँगा वो कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक्स होगा, यानी कि मूविंग में रहने की वजह से क्या होगा, कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक्स होगा। इसीलिए यहाँ पे बोल भी दिया है क्वेश्चन कि kinetic friction between the road and tyre is point eight, यानी कि काइनेटिक फ्रिक्शन है तो यहाँ पे म्यू के लिखा है मैंने तो पॉइंट एट दे रखा है यहाँ पे। अब इसको एक डायग्राम से भी समझने की कोशिश करें हम लोग, तो डायग्राम देखिए कुछ इस तरीका से। ये मान लीजिए कि मेरा कार हो गया, कार मूव कर रहा था 25 मीटर पर सेकंड के स्पीड से। देखिए यहाँ पे फोर्स नहीं दे रखा है, कभी आप कंफ्यूज नहीं करिएगा, ये कभी भी आपका फोर्स नहीं है, ये ये वेलोसिटी दे रखा है कि 25 मीटर पर सेकंड के स्पीड से ये मूव कर रहा था कोई भी व्हीकल, ठीक है। ये कभी भी क्या है, मतलब मेरा फोर्स नहीं है, बट इसको फोर्स में मुझे कन्वर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी तो उससे कर लूँगा, नहीं करने की जरूरत पड़ेगी। एक्चुअली मुझे यहाँ पे डिस्टेंस निकालना है तो मैं डिस्टेंस डायरेक्टली भी निकाल सकता हूँ। ये यहाँ पे पूछा सकते हैं फोर्स कितना अप्लाइड होगा यदि इतना वेलोसिटी, तो वो क्वेश्चन नहीं मुझे, क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे ब्रेक मार दिया जाए तो ब्रेक मारने के बाद ये रोड पे तो स्लाइड होगा ही, तो स्लाइड होगा तो कितना दूरी कवर करेगा वो डिस्टेंस मुझे निकालना है। तो मान लीजिए कि यहाँ पे ब्रेक मारा, ठीक है, इस स्पीड से जाता तो यहाँ पे ब्रेक मारा तो ये बॉडी जो है मूवमेंट कुछ करके यहाँ पे जाएगा, तो ये डिस्टेंस जितना डिस्टेंस यहाँ से मान लीजिए कि कवर करेगा वो डिस्टेंस ही मुझे निकालना है यहाँ पे कि कितना डिस्टेंस ये कवर करेगा, यानी ये डिस्टेंस डी निकालना है, ठीक है। डी को हम लोग एस भी बोलते हैं, आपको पता होगा, ठीक है, एस भी बोलते हैं, जब आपने नाइन टेंथ में पढ़ा होगा तो वो आपको पता होगा कि डी को हम लोग डिस्टेंस को एस से भी मेजर करते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसका फ्री बॉडी डायग्राम हम लोग बनाएं तो ये जो कार होगा उसका वेट जो है नीचे की तरफ काम करेगा, इसका नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ काम करेगा, और इधर जो कार मूव कर रहा था तो इसका वेलोसिटी होगा। तो मूव जब इधर कर रहा था तो मैंने आपको बताया था कि जिस डायरेक्शन में मूवमेंट होता है उसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में आपका फ्रिक्शनल फोर्स करता है, काम करता है, तो ये फ्रिक्शनल फोर्स इधर काम करेगा, इसका फ्री बॉडी डायग्राम ये हो जाएगा। अब यहाँ पे आप चाहें तो निकाल सकते हैं, ये एम जी का वैल्यू निकाल सकते हैं, बट एम जी का वैल्यू मैंने डायरेक्टली क्वेश्चन में निकाल लूँगा, क्योंकि मुझे एम पता होगा यहाँ पे कि कार कितना, मतलब कि ये कार का जो है यहाँ पे मूवमेंट जो होगा वो कितना होगा ये आपको पता होगा, ये पच्चीस मिनट पच्चीस मीटर पर सेकंड से मूवमेंट होगा, ठीक है। और यहाँ पे एम का वैल्यू मुझे पता नहीं होगा, जी का केवल वैल्यू पता होगा मुझे, एम का वैल्यू यहाँ पे दिया नहीं है, ठीक है। तो एम के वैल्यू मुझे आई थिंक की जरूरत भी नहीं पड़ेगा, ये मे बी कैंसिल आउट भी हो जाएगा। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने अभी आपको एक कंसेप्ट बताया ना कि जितने भी फोर्सेस काम कर रहे होंगे इस पर वो सभी फोर्सेस का जो नेट फोर्स होंगे वो एम इंटू ए के बराबर होंगे। बताया अभी आपको बताया भी कि साइन कन्वेंशन के साथ लेना है। तो देखिए ये यहाँ पे पहले मैं निकालता हूँ एफ नेट, तो एफ नेट क्या हो जाएगा, एफ नेट जो होगा एम इंटू ए के बराबर होगा। तो एफ नेट, एफ नेट यहाँ पे एफ कौन कौन से काम कर रहे हैं, ये देखिए ये फ्रिक्शनल फोर्स इधर और इधर की तरफ एक फोर्स, तो इधर तरफ फोर्स ही नहीं लग रहा है, इधर की तरफ क्या फोर्स लग रहा है, क्या फोर्स नहीं लग रहा है, ये वेलोसिटी है, मैंने पहले ही बोला कि ये कंफ्यूज मत करना, ये क्या है वेलोसिटी दे रखा है यहाँ पे, और ये फोर्स केवल इधर की तरफ लगा। तो ये फोर्स यदि मैं छोटा एफ मान लूँ तो छोटा एफ इक्वल टू का हो जाएगा एम इंटू का, इधर तो कोई फोर्स लग ही नहीं रहा है, यानी कि इधर का फोर्स क्या है मेरा जीरो है, भले ही मूवमेंट लग रहा है यहाँ पे, मूवमेंट के चलो वेलोसिटी है लेकिन फोर्स नहीं है ये, तो फोर्स केवल यहाँ पे समेशन ऑफ फोर्स ही केवल एम इंटू ए के बराबर होता है। तो यहाँ पे तो केवल इधर ये फोर्स लग रहा है, तो इधर को ही मैंने पॉजिटिव मान लिया, तो इधर तरफ पॉजिटिव मानूँ, इधर तरफ निगेटिव, तो इधर में से कुछ भी यानी कि एफ फोर्स लग रहा होगा, एफ स्मॉल मान रहा हूँ तो एफ स्मॉल फोर्स इधर जीरो लग रहा है, दोनों का मैं सम करूँ तो क्या हो जाएगा जीरो, ये एफ के बराबर ही आएगा, तो एफ इक्वल टू का एम इंटू हो जाएगा। अब मुझे पता है कि एफ जो है यहाँ पे क्या है फ्रिक्शनल फोर्स है, तो फ्रिक्शनल फोर्स का मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, क्या बताया था कि म्यू इंटू का एन होता है। अब म्यू जो यहाँ पे लेना है ये स्टैटिक्स और काइनेटिक्स कुछ भी हो सकता है। तो देखिए बॉडी यहाँ पे क्या था मोशन में था, तो मोशन की वजह से क्या है काइनेटिक्स आएगा। मैंने बताया था जब भी बॉडी मोशन में जाएगा तो काइनेटिक फ्रिक्शन ही, काइनेटिक फ्रिक्शन आता है, और काइनेटिक फ्रिक्शन के चलते काइनेटिक कोफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन भी हम लोग कंसिडर करते हैं। तो म्यू के इंटू का एन लिख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं म्यू के इंटू का एन लिख सकते हैं और एम इंटू का ए हो सकता है। तो म्यू के का वैल्यू हमारे क्वेश्चन में दे रखा था, यहाँ पे आप देख सकते हो कि जीरो पॉइंट एट दे रखा था, ठीक है। और न्यूटन का वैल्यू मैं यहाँ पे जो एन का वैल्यू यहाँ पे मैं निकाल सकता हूँ। तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करें तो यहाँ पे देखिए मैं इधर ला के दिखा दूँ, देखिए mu N mu into mu K into N equal to M A हो जाएगा। तो देखिए म्यू का वैल्यू मेरे पास दे रखा है जीरो पॉइंट एट और ए एन का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि एन का जो भी वैल्यू होगा वो क्या होगा, ये जो आपका जो वेट होता है उस वेट के बराबर ही होता है, यानी कि एम जी के बराबर हो जाएगा। तो एम जी यहाँ पे लिख दिया मैंने, ठीक है। तो एम जी यहाँ पे और एम ए यहाँ पे, तो ये एम एम कैंसिल आउट हो जाएगा। तो के के ये यू के का सॉरी म्यू के का वैल्यू यहाँ पे रखा जीरो पॉइंट एट और यहाँ पे जी का वैल्यू केवल मैंने रख दिया दस, चूँकि पता होगा ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है नाइन पॉइंट एट होता है, लेकिन मैं इसको टेन कंसिडर कर रहा हूँ तो यहाँ पे टेन रख दिया और यहाँ पे ए हो गया। तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करूँगा तो एक वैल्यू निकल के आ जाएगा एट मीटर पर सेकंड निकल करके आ जाएगा, ठीक है। Eight metre per second square होगा यहाँ पे, sorry by the way mistake हो गया है। ये देखिए क्या हो जाएगा, eight metre per second square हो जाएगा, चूँकि एक्सेलरेशन का भी क्या होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर में ही होता है। तो इस तरीके से आपका एक्सेलरेशन निकल जाएगा। अब जैसे ही एक्सेलरेशन निकला है, मैंने यहाँ पे क्या निकाला, अभी एक्सेलरेशन निकाला है, मैंने अभी क्वेश्चन कंप्लीट नहीं किया, लेकिन मुझसे यहाँ पे क्वेश्चन में आप जब ध्यान देंगे तो ये पूछ रहा है कि how far car will be the skid before the stopping, यानी कि कार में कितना दूरी तय कर लेगा स्टॉप होने से पहले, तो वो मुझे निकालना था। तो ये अभी तक निकाला क्या मैंने, नहीं निकाला, लेकिन ये निकाला जिसका मुझे ज़रूरत पड़ेगा, यहाँ पे आप ए निकालें, ठीक है। तो इसको नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट स्लाइड में यहाँ पे अब हम लोग जानते हैं एक फार्मूला कि we square बराबर क्या होता है, U square plus two A S, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा। कैसे, क्योंकि आपको पता होगा कि देखिए ये बॉडी था, ये मोशन में चला था, अब जाके सडनली इसको ब्रेक मारे तो फाइनल वेलोसिटी जैसे ब्रेक मारते हैं ना तो जीरो होता है, आपने पढ़ा होगा नाइन्थ में। जैसे फाइनल वेलोसिटी जैसे ब्रेक मारते हैं तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो फाइनल वेलोसिटी यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो we square बराबर two U square plus two A S का एक फार्मूला होता है, तो इसमें we square we का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसको मैंने जीरो का स्क्वायर करी या जीरो लिखे तो कोई फर्क नहीं पड़ता। और यहाँ पे टू ए एस होता है, यहाँ पे देखिए you square होता है ना, तो you square की यानी कि यू का जो वैल्यू दे रखा था वो पच्चीस मीटर पर सेकंड स्क्वायर मैंने निकाला था, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यू का वैल्यू मैंने जो निकाला था यहाँ पे पच्चीस मीटर पर सेकंड निकाला था, तो ये पच्चीस मीटर पर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या निकल जाएगा, पच्चीस का स्क्वायर हो जाएगा, अब प्लस टू ए एस तो टू हो जाएगा, और ए का वैल्यू अभी मैंने निकाला एट, और एस का वैल्यू है वो एस ही रहेगा, ये तो डिस्टेंस ही है, वही तो मुझे निकालना भी है। तो यहाँ से एक इक्वेशन मिल जाएगा, इस इक्वेशन को आप सॉल्व करिएगा तो यहाँ से इजीली आप एस का वैल्यू निकाल सकते हो। एस का वैल्यू आपका नेगेटिव में आएगा, बट आपको पता होगा कि कभी डिस्टेंस नेगेटिव में मेजर नहीं किया जाता है, तो यहाँ पे एस जो होगा वो पॉजिटिव में हम लोग कंसिडर करेंगे, तो एस इक्वल टू हो जाएगा thirty nine point zero six metre आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी मैंने यहाँ पे जीरो लिखा है, क्योंकि यहाँ पे मैं ब्रेक अप्लाई किया हूँ जब कार मोशन में था तो, ठीक है। तो इस तरीक़ा से आप निकाल सकते हैं यहाँ पे अपना एस ये डिस्टेंस निकाल सकते हो कि ब्रेक मारने के बाद से कितना डिस्टेंस मूव किया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन बता दिया, अच्छा से दो क्वेश्चन बताया, और तीसरा क्वेश्चन मैं आप लोग खुद करने के लिए सजेस्ट करूँगा कि ये तीसरा क्वेश्चन है, ठीक है। इसका आंसर मैं थोड़ा सा छिपा देता हूँ, ठीक है। ये क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट लीजिए और इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करके और कमेंट में मुझे बताइएगा कि इसका आंसर कितना आया, ठीक है। तो I hope कि आपने वीडियो को पॉज करा होगा और पॉज करके यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेकर के आपने सॉल्व करने की कोशिश करा होगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन मैंने बताया ना इसी पे जस्ट बेस है ये। अब इसका मैं आपको आंसर दिखाता हूँ और अपना आप जो सॉल्व किए उसके आंसर आप मैच कर लेना। तो इसका आंसर आएगा जो वो हो जाएगा आपका, जो ये डिस्टेंस जो आएगा वो आएगा ये सिक्सटी फोर मीटर आएगा, और जो एसिलेशन आपने निकाला होगा वो आपका four point nine metre per second square आएगा, ठीक है। तो I hope कि ये दोनों क्वेश्चन समझ गए होंगे। तो अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में नॉर्मल टाइप के क्वेश्चन ही हम लोग करेंगे, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा एक बार इंट्रो टाइप का बता देना चाहता हूँ। देखिए नॉर्मल टाइप में बेसिकली मैं इस तरीके का क्वेश्चन कराऊंगा, जैसे कि नॉर्मल में क्या बताया आपको कि एक बॉडी होता था या ब्लॉक होता था, वो जनरली एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पर होता था, और इस पर जो अप्लाइड फोर्स होता था वो नॉर्मल हॉरिजॉन्टल के पैरेलल ही होता था, यानी कि हॉरिजॉन्टली फोर्स होता था। लेकिन यदि इंक्लाइंड फोर्स यहाँ पे अप्लाइड करने लगेंगे तो क्या होगा, तो इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में कुछ इसको थोड़ा सा थ्योरी समझाऊंगा और देन उसके बाद से मैं कुछ Numerical भी लूँगा। तो I hope कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ यार like and share and subscribe जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।